Edupharmacy YouTube channel पर आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Naviglobin syrup के बारे में, जो कि सिरप है protein iron vitamin with zinc की। तो इसके कंटेंट भी हम डिटेल से चेक कर लेते हैं दोस्तों। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ईच 15 एम एल कंटेंट में आप यहाँ पे देखिए प्रोटीन हाइड्रोलाइसेट वन ग्राम पर है, साथ ही फेरस ग्लूकोनेट 300 हंड्रेड एम जी पर है, vitamin B twelve fifteen M C G पर है, फॉलिक एसिड 1.5 mg पर है और एलिमेंटल जिंक है 8 mg पर इस दवा में रहता है। अगर इस medicine के फ़ायदों के बारे में बात की जाए तो friends, Naviglobin syrup sugar free दवा है जिसका उपयोग विभिन्न प्रकार के एनीमिया में किया जाता है। एनीमिया का अर्थ है खून की कमी, जैसे iron deficiency anaemia. Iron की कमी होने से ब्लड सेल का लेवल जो है हमारे बॉडी में कम हो जाता है, जिसके वजह से हेल्दी आरबीसी नहीं बन पाती हैं। ऐसी कंडीशन को ठीक करने के लिए यहाँ दवा दी जाती है। Iron deficiency anaemia को चेक करने के लिए डॉक्टर फेरिटिन लेवल टेस्ट की सलाह दिया करते हैं। इसके साथ ही न्यूट्रिशनल एनीमिया में भी इसका उपयोग किया जाता है, जिसमें पोषक तत्वों की कमी के वजह से शरीर में पर्याप्त ब्लड नहीं होता। इसके अलावा प्रेगनेंसी हो, किसी चोट की वजह से अगर ज़्यादा खून निकल गया हो या अन्य वजह से एनीमिया की कंडीशन बन गई हो, उस समस्या में इस सिरप को दिया जाता है। यह दवा ब्लड बढ़ाने के साथ ही कमजोरी थकान को भी दूर करती है। यह 300 ml के पैक पर आती है। वैसे तो यहाँ एक सैंपल पैक है इसलिए यहाँ 200 ml का है, लेकिन ओरिजिनल पैक 300 ml का आता है, जो कॉस्ट करता है वन हंड्रेड सेवेंटी सेवन रुपीज़। इस सिरप को मैन्युफैक्चर किया जाता है नेविल लेबोरेटरीज द्वारा। डोज के बारे में अगर बात की जाए तो दोस्तों इसे अडल्ट में, बड़ों में 15 ml प्रतिदिन खाना खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है। और यहाँ डिपेंड करता है आपकी कंडीशन के ऊपर कि डॉक्टर आपको कितने दिनों तक इस सिरप को लेने की सलाह देते हैं। साइड इफ़ेक्ट नॉर्मली इस medicine के कोई भी नहीं होते हैं, लेकिन कुछ कंडीशन में उल्टी, नौसिया, दस्त होना या अपच की समस्या हो सकती है। अगर आपकी पहले से अन्य और कोई दवाइयाँ चल रही हो या अन्य और कोई प्रॉब्लम हो तो उस बारे में डॉक्टर को आप ज़रूर बता दीजिएगा। सिरप की आप पैकिंग भी देख लीजिए, कुछ इस तरह की यहाँ सिरप आती है दोस्तों। और इसे लेने से पहले आप अच्छे तरह से इस तरह से शेक कर लीजिएगा ताकि आपको जो दवा का रिज़ल्ट है अच्छा मिल सके। और आप जब भी कोई भी सिरप इस्तेमाल करते हैं उसके पहले आप शेक करना नहीं भूलेगा। आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। अगर आपको इस सिरप से जुड़े कोई भी प्रश्न हमसे पूछना है तो आप हमसे कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। आपके क्वेश्चन का हम जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह दवाइयों से जुड़ी जानकारी प्राप्त करने के लिए आप अपने यूट्यूब चैनल Edupharmacy को Subscribe करके अपना प्यार और सपोर्ट दे सकते हैं।